कैसे हैं दोस्तों, I hope सब लोग अच्छे होंगे। अच्छा, अभी जिन लोगों ने मेरा पुराना वीडियो देखा हुआ है, इससे पहले जो मैंने अपलोड किया था उसमें मैंने अपनी हाइड्रोलिक ब्रेक को पावर ब्रेक में कन्वर्ट कर किया हुआ है। तो अभी चारों व्हील जो हैं वो ड्रम ही हैं, बस पावर हो गए हैं। ठीक, तो उसके लिए इसको कन्वर्जन करने के लिए मुझे जो एयर फिल्टर था मेरी गाड़ी का, वो मुझको शिफ्ट करना पड़ा दूसरी जगह पे। तो जो एयर फिल्टर मेरी गाड़ी में लगा हुआ है वो है oil bath air filter. Oil bath air filter पहले ज़माने की पुरानी गाड़ियों में आता था और अभी भी जो ऑफरोडिंग करते हैं वो लोग यूज़ करते हैं। और जो पुरानी मशीनरीज आती थी, फैक्ट्रीज़ में जो प्लांट लगे होते थे, उसमें भी ऑयल बाथ फिल्टर जो है वो यूज़ होता था। अब क्योंकि मॉडर्न इंजन आ गए हैं तो मॉडर्न इंजन में paper filter यूज़ होने लग गया है। अब जितनी भी गाड़ियाँ आती हैं उसमें paper filter यूज़ होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि ऑयल बाथ फिल्टर होता क्या है, ये कैसे काम करता है और दोनों का कंपैरिजन बता देता हूँ कि कौन सा अच्छा होता है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मेरे पास स्क्रीन पे यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का ऑयल बाथ फिल्टर जो है ये आता है। इसे ऑयल बाथ फिल्टर इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें नीचे जो बाउल आप देख रहे हैं, रुकिए मैं पेन ले लेता हूँ ज़रा।
सर ये बोनटो बंद होने के बाद आड़े तो ना हो पाए।
ये जो, एक मिनट, ये जो नीचे आप बाउल देख रहे हैं, ये वाला बाउल, इसमें ऑयल भरा होता है। ठीक है, इसमें ऑयल होता है, इन सब में ऑयल होता है, नीचे ऑयल भरा होता है। तो ये ऑयल की जो क्वांटिटी होती है वो 250 ml से लेके आधा लीटर के आसपास होती है, जितना उसमें लेवल बना होता है उस लेवल के हिसाब से डालते हैं।
रख के टाइट करके देख लो कौन से सेकंड पे आ रहा है।
देखिए इसमें होता क्या है, ये राउंड शेप में होता है, ये बाउल होता है जिसमें ऑयल भरा होता है। फिर ऑयल के ऊपर एक राउंड शेप में वायर मेश लगा होता है। वायर मेश मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके का होता है। ये वायर मेश लगा होता है, ठीक है, ये इसके अंदर ये वायर मेश लगा होता है। ये वायर मेश में जो है ये ऑयल से भीगा हुआ होता है। अब पीछे चलते हैं, देखते हैं हम लोग। इसमें आपने वायर मेश देख लिया, वायर मेश लगा होता है, फिल्टर लगा होता है। अच्छा, सेम ऐसा ही होता है जैसे किचन में हम बर्तन साफ करने के लिए यूज़ करते हैं वायर, वैसे ही होता है। जब इनमें से अच्छे से इसको फिट कर देते हैं तो ऊपर का जो कवर होता है बेस बाउल, ये वाला जो बेस बाउल होता है, ये कवर जब हम लगा देते हैं तो इसके अंदर एक अच्छी सी जो है जगह बन जाती है, ताकि एयर जो है वो बाहर से आ रही है वो यूटर्न करती हुई आए। जो भी एयर मतलब बाहर से यहाँ से घुस रही है अंदर, वो उसको यूटर्न मिले, ऐसा इसके अंदर जो है पूरी सिस्टम बनाया जाता है। ठीक, जब एयर यूटर्न करके आती है तो सरफेस पे, यहाँ पर तो ऑयल भरा हुआ है सरफेस पे, तो ये एयर आकर इस सरफेस पे टकराती है। जैसे ही इस पे टकराती है, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, जो हैवी पार्टिकल्स होते हैं डस्ट के, वो इस ऑयल में जो है गिर जाते हैं। उसके बाद एयर जो है वापस ऐसे उड़ती है, जब ऊपर को 180 डिग्री टर्न मारती है जब एयर जो है, तो जो मेस होता है उस मेस से होती हुई, जो वायर का मेस लगा हुआ है उसमें से होती हुई एयर जो है वो इंजन तक जाती है। तो जो भी हैवी पार्टिकल्स होते हैं डस्ट के, वो इस ऑयल में फंस जाते हैं। उसके बाद जो लाइट होते हैं वो उस मैस में फंस जाते हैं, क्योंकि वहां भी ऑयल जो है लगा होता है उसमें तार में, तो उसमें से होते हुए जाते हैं तो उसमें फंस जाते हैं, तो इंजन को जो है क्लीन एयर मिलती है। ये तो हो गया कि ये ऑयल बाथ फिल्टर जो है वो काम कैसे करता है। अब इसमें एक ध्यान देने वाली बात ये होती है कि समझ लीजिए कि आप इसकी सर्विस जो है वो 5000, 10,000 या 15 किलोमीटर जो है 15,000 किलोमीटर पे जब भी आप इसकी सर्विस करते हैं, बस एक बार आपको ऑयल की कंडीशन जो है वो चेक करना है। मान लीजिए कि 15,000 पर आपका ऑयल जो है वो बिल्कुल नए जैसा लग रहा है, बिल्कुल गंदा नहीं है, तो हो सकता है कि फिल्टर कहीं ना कहीं से लीक कर रहा हो और डायरेक्ट एयर जो है वो इंजन में जा रही हो। पूरा फिल्टर खोल के एक बार आपको चेक करना है कि कहीं कोई रस्ट नहीं लगा है, होल या कोई डैमेज तो नहीं है इस फिल्टर के अंदर। देखिए मैं आपको राउंड करके दिखाता हूँ, इस फिल्टर के अंदर आपको देखना है कि कहीं भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई रस्ट या कोई छेद या ऐसा ना हो कि आपने इसे असेंबल किया है, कहीं से कोई डैमेज हुआ है और एयर वहां से डायरेक्ट निकल जा रही है पास होके, ठीक। और आपको ये भी उसके बाद आपको वायर मैश चेक करना है कि जो वायर मैश लगी हुई है वो वायर मैश ब्लॉक तो नहीं है। जैसे मैंने आपको अभी पिक्चर में दिखाया था, ये वायर मैश है, इसे आपको चेक करना है कि ये ब्लॉक तो नहीं है। अगर ये वायर मैश आपकी ब्लॉक है तो आपको करना क्या है कि कोई भी लिक्विड सॉल्वेंट आप लेंगे, जैसे केरोसिन ले लिया, डीजल ले लिया या ग्रीस रिमूवल का सॉल्वेंट ले लिया, वायर मैश को आपको जो है 2 से 4 घंटे उसमें सोक करना है, मतलब उसमें डाल के रखना है, सोक करना है। उसके बाद आपको जो है उसे अच्छे से ब्रश से क्लीन करके और दोबारा से लगा देना है। और इसमें जो बाउल होता है, जो नीचे बाउल पड़ा हुआ है, इस बाउल में आपको जो है 250 ml से लेके 500 ml तक मैंने आपको बताया था कि ऑयल इसमें जो भी लेवल बनाओ उस लेवल तक डालना है। अच्छा, उसके बाद आपको अपनी पाइप चेक करनी है, अगर पाइप में से कहीं लीकेज है या कोई प्रॉब्लम है तो वो आपको जो है ठीक कर लेनी है। चलिए, ये तो हो गया ऑयल बाथ फिल्ट्रेशन। अब एक एग्जांपल से और समझ लेते हैं। जैसे ट्रैक्टर में लगा होता है, ट्रैक्टर में भी ऑयल बाथ ही आता था पहले, तो ट्रैक्टर में आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके का जो है ऑयल फिल्टर लगा होता है। अब पेन लेके मैं देख लेता हूँ, यहाँ पर एक ब्लैक कलर की कैप आपने देखी होगी ऊपर निकली रहती है। ये ब्लैक कलर की कैप जो है ये प्री फिल्ट्रेशन है। इसके अंदर जब एयर आती है तो प्री फिल्टर होती है। यहाँ से एयर आई, यहाँ से आई, ये पाइप है, इस पाइप से सीधा इस यहाँ पर ऑयल भरा हुआ है पूरे में, इस बाउल में ऑयल भरा हुआ है, सीधा इस ऑयल पे गिरी तो ऑयल के अंदर नहीं जाती, ऑयल और पाइप के बीच में यहाँ पर डिफरेंस, यहाँ पर गैप रहता है यहाँ पर, तो ये एयर जो आती है ये इसके सरफेस से छूती है, ऑयल के सरफेस से छूती है, ना कि ऑयल के अंदर जाती है। ये ऑयल के सरफेस से छूने के बाद ये यूं करके यू टर्न मारती है। यहाँ पर ये मैस लगी हुई है, जाली लगी हुई है, ठीक है, ये यहाँ पर जाली लगी हुई है और यहाँ पर जाली लगी हुई है। तो एयर यहाँ से आती है इस तरह से और इंजन में चली जाती है, इस तरफ से आती है और इंजन में चली जाती है। तो इस तरह से बिल्कुल सिंपल है, आप समझ लीजिए, इस तरह से बिल्कुल सिंपल तरीके से फिर एयर जो है वो फिल्टर हो जाती है। यहाँ पर देखिए, जैसे इस गाड़ी में ये एयर फिल्टर लगा हुआ है, कुछ इस तरीके से पुरानी गाड़ियों में आता था। यहाँ से एयर जाती है और सीधे ऑयल से टकराती है। ऑयल से टकराने के बाद यहाँ पर मैस लगी होती है जाली की, इस मैस से होते हुए सीधा इंजन में चली जाती है। अच्छा, ऑयल बाथ हम लोग ने समझ लिया। अब हम लोग समझते हैं पेपर फिल्ट्रेशन। देखिए ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा ये पेपर फिल्ट्रेशन है। इस तरह का आजकल के बोलेरो में और कुछ डिफरेंट शेप का आपको अदर व्हीकल्स में, अदर कार्स में दिखता होगा। बोलेरो में इस तरीके का आता है, ठीक है। अब ये भी सेम वैसे ही काम करता है जैसे ऑयल बाथ काम करता है, बस इसमें जो है ऑयल नहीं होता है। ये फिल्टर जो है ये अंदर लगा होता है और यहाँ से जो है इसका इधर से आप देखेंगे तो एयर यहाँ से जाती है इस फिल्टर के अंदर से। ये भी सेम वैसे ही काम करता है, बस आप यूं समझ लीजिए कि ये फिल्टर अंदर बॉक्स में लगा होता है। जैसे कि आप देख रहे होंगे इस तरीके का बॉक्स आप गाड़ियों में देखते होंगे, अपने बोलेरो में इस तरीके का बॉक्स लगा होता है। फिल्ट्रेशन सिस्टम हम लोग ने समझ लिया है। अब हम लोग देख लेते हैं कि paper filter और ऑयल बाथ फिल्टर में डिफरेंस क्या होता है, कौन सा अच्छा होता है। देखिए कौन सा अच्छा होता है ये नहीं कह सकते, क्योंकि अलग अलग तरीके के लोगों को अलग अलग फिल्ट्रेशन सिस्टम जो है वो पसंद है। कुछ लोगों को ऑयल बाथ पसंद है, वो उसकी तारीफ करते हैं, कुछ लोगों को paper filter पसंद है, वो उसकी तारीफ करते हैं। हम लोग समझ लेते हैं, पहले ऑयल बाथ फिल्ट्रेशन के बारे में समझ लेते हैं। देखिए ये कम खर्चे में काम करता है क्योंकि इसका फिल्टर चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस हर 10,000 15,000 किलोमीटर पे ऑयल चेंज करनी पड़ती है और क्लीनिंग करनी पड़ती है इसकी। वो भी डिपेंड करता है कि आपकी व्हीकल जो है वो कैसे एरिया में चलती है। अगर सिटी में चलती है तो जहां प्रॉपर रोड है तो फिर 20,000 पर भी कोई खास फर्क पड़ता नहीं है। अच्छा, अब इसमें बहुत छोटे डस्ट पार्टिकल जो है वो फिल्टर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि जो paper filter है वो माइक्रोन्स में करता है और इसमें बहुत छोटे डस्ट पार्टिकल जो है वो फिल्टर नहीं होते। ये जो है फिल्टर ऑयल बाथ फिल्ट्रेशन जो है ये मेंटेनेंस फ्री है, कभी कोई कुछ भी चेंज करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती, कोई पार्ट इसका ख़राब नहीं होता, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। ये जो फिल्ट्रेशन सिस्टम है डस्टी एरिया में ये फिल्टर बहुत अच्छे से काम करता है, वो भी मेंटेनेंस फ्री, जैसे कि राजस्थान वगैरह एरिया हो गया उस एरिया में। ऑफ रोडिंग व्हीकल जो डेजर्ट में चलती है उनके लिए भी ये टेंशन फ्री जो है फिल्ट्रेशन सिस्टम है, उनके लिए भी अच्छा होता है। जैसे ऑफ रोडर्स मोस्टली जो है ऑयल फॉर्म्ड एयर क्लीनर जो होते हैं वो इसका यूज़ करते हैं। जैसे KNN का फिल्टर आता है, उस तरीके का फिल्टर वो लोग यूज़ करते हैं, वो ऑयल फॉर्म्ड होता है। अगर इंजन स्पीड इसमें होता क्या है कि अगर इंजन जो है वो हाई स्पीड में चलता है तो ये फिल्ट्रेशन बहुत अच्छा करता है, और अगर इंजन आइडलिंग कंडीशन पे होता है तो ये बहुत मतलब अच्छा फिल्ट्रेशन नहीं करता, बहुत स्लो फिल्ट्रेशन करता है। कोई भी सीजन हो बढ़िया काम करता है ये, ठंडी हो, गर्मी हो, बरसात हो या हिल स्टेशन हो, ये फिल्ट्रेशन सिस्टम बहुत अच्छा काम करता है। अब हम लोग समझ लेते हैं पेपर फिल्ट्रेशन। देखिए पेपर फिल्ट्रेशन जो है एक तो वो महंगा आता है, दूसरी चीज़ 10,000 किलोमीटर पे जब भी हम ऑयल चेंज कर रहे हैं 5,000 या 10,000 किलोमीटर पे, तो हमको जो है इसे चेंज करना होता है। वो भी डिपेंड करता है कि व्हीकल कैसी है, प्राइवेट व्हीकल है या कमर्शियल व्हीकल है और किस एरिया में चलती है। प्राइवेट व्हीकल थोड़ा कम चलती हैं तो उसमें कम मेंटेनेंस आता है, अगर कमर्शियल व्हीकल जो है वो बहुत ज़्यादा चलती हैं तो उसमें गंदे होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और चेंज करना पड़ता है टाइम टाइम पे।
paper filter जो है वो माइक्रॉन्स में फिल्टर करता है, तो कुछ भी आप ऐसा समझ लीजिए कि जो पेपर लगा होता है इसमें, उसमें जो पोर्स होते हैं, जो होल होते हैं, वो हमें अपनी आंखों से नहीं दिखते। तो आप समझ लीजिए कि उससे छोटा अगर कोई डस्ट पार्टिकल होगा तभी वो इंजन में जा पाएगा, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। ठीक, हर सर्विस पे इसमें चेक करना पड़ता है हमें कि जो है ये फिल्टर कैसा है अभी इस टाइम पे, और एयर प्रेशर से इसको क्लीन करना पड़ता है। दूसरी चीज़, अगर प्योर फिल्ट्रेशन चाहिए आपको मॉडर्न इंजन्स के लिए तो paper filter से अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता है। अब दूसरी चीज़ देखते हैं कि जैसे ज़्यादा डस्टी एरिया में जो है ये आसानी से क्लॉग हो सकता है paper filter. बहुत ज़्यादा डस्टी एरिया है जैसे राजस्थान वगैरह है तो वहाँ पर ये paper filter आसानी से क्लॉग हो जाता है, आपको टाइम टाइम पे क्लीन करते रहना पड़ेगा इसको। रेनी सीजन में ज़्यादातर क्या होता है कि इसके क्लॉग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बाकी वीडियो जो मैंने अपना ऑयल बाथ फिल्टर, जो मेरे फिल्टर लगाया गाड़ी में, उसका प्लेस मैंने चेंज किया हुआ है, तो उसकी वीडियो भी चल रही होगी साथ में। आप जो है वीडियो एंजॉय करिए और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ताकि अगली कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके उसका, आप उसे देख सकें। और फ्यूचर में अगर आपको कभी ऐसी वीडियो की ज़रूरत पड़ती है तो आप आसानी से उसे ढूंढ सकें। चलिए, टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।
बस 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 पाना फटाफट कस दिए पैसे मेरे को बात भैया। ये पाना रखा है, पकड़ा लगा, बोल्ट लगाओ, ये चारों रखा है, चारों बस लगाया लगाया। ये ऐसे घुमा बांध काट देंगे ना, घुमा दो ये खाना ले रही वो लगा कस लगाया।
ठीक है।